श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। देखिए, आज बहुत ही बड़ा दिन है क्योंकि आज शुक्रवार की प्रदोष है। शुक्रवार की प्रदोष आपके जीवन में सुख, सुविधाएं, धन, ऐश्वर्य की बढ़ोतरी करती है। साथ ही साथ अगर आपको कोई भी रोग है तो उसे दूर करती है, आपके मन के अशुभ विचारों को, टेंशन को दूर करती है। इसीलिए आपको आज के ये उपाय जरूर करने चाहिए। बहुत ही आसान से उपाय हैं। पूज्य गुरुदेव की ही कथा सुनकर के समझाने का प्रयास कर रहा हूँ। ध्यान रखें, आज के दिन आपको शिव मंदिर से एक विशेष चीज़ लेकर के आनी है। क्या लेकर के आनी है सब बताऊंगा, लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक करें और चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। देखिए, प्रदोष के दिन, प्रदोष काल में भगवान शिव की पूजा का विधान आता है और आज शाम को 6 बजे से लेकर के रात्रि में आठ बजकर अट्ठाईस मिनट तक, यानी कि डेढ़ घंटे का लगभग का समय है आपके पास। ये प्रदोष काल का समय होता है। अगर इस समय आप ये उपाय करते हैं तो सर्वोत्तम होता है। वैसे तो सुबह से लेकर के रात्रि तक जब आपकी इच्छा हो तब आप कर सकते हैं, लेकिन प्रदोष काल के समय शिवलिंग में साक्षात भगवान शिव का वास होता है। देखिए, शुक्र प्रदोष के दिन आप क्या-क्या भगवान शिव के ऊपर अर्पित कर सकते हैं, शिवलिंग पर अर्पित कर सकते हैं। देखिए, पहली बात तो ये है कि आप जल का पात्र लेकर के जाएंगे, साथ में लेकर के जाएंगे या तो एक कमल गट्टा। कमल गट्टा आज के दिन आपको भगवान शिव के ऊपर धन की कामना के लिए आप चढ़ा सकते हैं। कमल गट्टा नहीं हो तो कमल का पुष्प आप अर्पित कर सकते हैं। कमल का पुष्प भी नहीं हो तो आज के दिन आप सफ़ेद आंकड़े का जो पुष्प आता है वो भी भगवान शिव को अर्पित कर सकते हैं, जो आपके जीवन में सुख शांति लेकर के आता है। साथ ही साथ आज के दिन अगर आप बेलपत्र पर, जो बेलपत्र की 3 पत्तियां होती हैं, उनमें से तीनों पत्तियों पर आपको कच्चा दूध लगा करके भगवान शिव के ऊपर अगर आप अर्पित करते हैं तो इससे आपके रोगों का क्षय होता है। तो ये 4 चीज़ आप चढ़ा सकते हैं। देखिए, अगर आपके पास ये चीज़ें हैं तो आप चढ़ा सकते हैं, नहीं तो आपको क्या करना है, एक स्टील के पात्र के अंदर 2 चम्मच कच्चा दूध मिला करके शुद्ध जल डाल करके ये आपको भगवान शिव के मंदिर में ले जाना है। साथ में एक कटोरी भी लेकर के जाएं। आज के दिन भगवान शिव के ऊपर सफ़ेद चीज़ अगर अर्पित करते हैं तो इससे शुक्र ग्रह बलवान होता है। देखिए, करना क्या है, भगवान शिव का अभिषेक करना है प्रदोष काल के समय। ठीक है, जलाधारी के वहां से एक कच्चा दूध निकलेगा, तब आपको एक खाली पात्र घर से लेकर के जाना है और वो खाली पात्र जलाधारी के वहां पर रख देना है। थोड़ा सा आपको कच्चे दूध वाला जो जल है वो आपको ले लेना है। अब इस जल को आपको थोड़ी देर चंद्रमा की रोशनी में रखना है। देखिए, भगवान शिव ने अपने मस्तक पर चंद्रमा को विराजमान कर रखा है। अगर आपको कोई रोग है, आपके घर वालों को कोई रोग है, तो आपको ये उपाय करना चाहिए। अगर आपके घर में सुख शांति की कमी है, ग्रह क्लेश होता है, तो भी आप ये उपाय कर सकते हैं। वो कच्चा दूध आपने थोड़ी देर 10-15 मिनट आप चंद्रमा की रोशनी में रखें, नयनों पर वो भगवान के अभिषेक का ये जो जल है वो लगाएगा, साथ ही साथ मस्तक पर लगाएगा और उसके बाद कंठ पर और अंत में नाभि पर इस जल को लगाना है। हो सके तो पूरे घर में जितने भी लोग हैं सबको ये लगाना है। मन ही मन में भगवान शिव का स्मरण करना है, चंद्रमौली महादेव का स्मरण करना है। तो बहुत ही आसान सा उपाय है, जरूर करिएगा। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव।